हेलो एब्रिवान, वेलकम तू मैं चैनल, लो एंड शाइन, दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ, ओली स्किन के लिए, एक्ने और पिंपल की प्रॉब्लम को दूर करने के लिए, पिग्मेंटेशन की प्रॉब्लम को दूर करने के लिए, एक बहुत ही 100% Natural Home Remedy, इस Home Remedy और इस Face Pack को अगर आप डेली अपने चेहरे पर यूज़ करेंगे, तो oily स्किन की जिनको प्रॉब्लम है, उससे आपको छुटकारा मिलेगा, Sun Tan को रिमूव करता है ये Face Pack, स्किन पर नया ग्लो देता है, एक्ने और पिंपल्स की जिने प्रॉब्लम है, उनके लिए भी ये बहुत अच्छा Face Pack है, तो चलिए बनाते हैं इस Face Pack को, इसकी लिए हमें किन-किन चीज़ों की जरूरत है, एक छोटा चमच, चंदन पाउडर, मैंने इस Remedy में Sandalwood Powder यूज़ किया है, जो कि आपकी स्किन के लिए बहुत ही Beneficial है, ओल प्रॉडक्शन को रोकता है, पिगमेंटेशन को ठीक करता है, ब्राउन पैचिस जिनके चेहरे पे हो जाते हैं, Sandalwood Powder उसके लिए Magical काम करता है, एक चुटकी हल्दी, इसमें Antibacterial and Antiflamatory properties होती हैं, जो कि पिगमेंटेशन की प्रॉब्लम को दूर करती हैं, दाग धबें जिनके चेहरे पे उनको कम कर यह आपके रंग को निखार देती है, साथी साथ आपके चेहरे में एक नया ग्लो देती है, तो छोटे चमच गुलाब जल, सारी स्किन टाइप के लिए बहुत ही अच्छा माना गया है, यह आपके पोर्स को टाइट करता है, दाग धबन को कम करता है, और चेहरे पे जो रे पाँच की कटोरी लें, एक टी स्पून सेंडल वुड पाउडर डाल दीजिए, अब आप इसमें एक चुटकी हल्दी डाल दें, और दो टी स्पून रोज वाटर डाल दीजिए, इन सब चीजों को आप अच्छे से मिक्स कर लें, समर के लिए फेस बैक बहुत ही अच्छा इसे मिनिममम 10-15 मिन रपके साफ पानी से धो दें, इस रेमेडी या फेस पैक को हफते में 3-4 बर अपलाई करें, आप देखेंगे आपके एक्ने और पिंपल की प्रॉब्लम बहुत हद तक ठीक हो जाएगी, अब बारी है आज के बोनिस पॉइंट की, रोज वाटर यानि क गुलाब जल को आप एक टोनर की तरह भी यूज कर सकते हैं अपने चेहरे पे, इससे रिंकल्स दूर होंगे, पोर्स को टाइट करेगा रोज वाटर, ऑईली स्किन की प्रॉब्लम है जिने, उससे चुटकारा दिलाएगा, दाग धबं को कम करेगा, और आपके चेहरे को ब प्यूटिफुल और ग्लोइंग हो जाएगी, तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो, तो जल्दी से जाके लाइक कीजिए, आप मेरी वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेर भी कर सकते हैं, और मेरे चैनल को सब्स्राइब क करना ना भूले, मिलती हूँ एक नई वीडियो के साथ अब तक के लिए, बाई!